हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले बहुत ही फेमस चटनी नारियल वाली, जो डोसा के साथ हम लोग खाते हैं, इडली के साथ खाते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैंने लिया है राई, लाल मिर्च, कड़ी पत्ता, बादाम और इसमें थोड़ा सा चना भी लिया है मैंने। ये दोनों मैंने एक एक चम्मच लिया था और मैंने एक नारियल लिया है, उसको छील के अच्छे से साफ़ कर लिया है बस। अब इस, अब अब हम, अब हमको लेना है एक कढ़ाई। कढ़ाई में चाहिए थोड़ा सा ऑयल। ऑयल थोड़ा सा गर्म होगा, उसके, उसके, उसमें हम कोकोनट ऐड कर देंगे। कोकोनट को हल्का ना हम रोस्ट करेंगे, इसलिए मैंने ऐड किया। इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे, एक लाल मिर्च डालेंगे, तीखा जितना आप खाते हो उस हिसाब से ऐड करें और इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसे हम कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे, ज़्यादा नहीं, कुछ सेकंड के लिए, लो फ्लेम पे रख के। देखिए मैंने लो फ्लेम पे रख के देखिए भुना है उसको। और उसमें मैंने मूंगफली और चना भी रोस्ट, ये चना मूंगफली दोनों रोस्टेड था, मैंने ऐड कर दिया है। और इसे हम फिर भुनेंगे। मैंने पहले देखिए भुन चुका है और ये ठंडा होने के बाद मैंने मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। इसे मैं नमक डाल के अब पीस लूँगी। तो देखिए मैंने पीस लिया है, मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए तो फ्रेंड्स, मैंने ज़्यादा उसको भुना नहीं था, मैंने सिर्फ एक से डेढ़ मिनट भुना है दोनों ऐड करके। एक से डेढ़ मिनट ही भुना है, नारियल को भी और चने को भी, ठीक है। तो ज़्यादा मत भुनिएगा वरना टेस्ट चेंज हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। देखिए मैंने अच्छे से बारीक पीसा है, अगर आप चाहे तो थोड़ा मोटा भी पीस सकते हैं, ये आपके ऊपर है। अब हम लगाएंगे इसमें तड़का। मैंने डाला है राई, लाल मिर्च, कड़ी पत्ता हम बाद में ऐड करेंगे ताकि कड़ी पत्ता जले ना, जल जाएगा तो फ्लेवर अच्छा नहीं आएगा, इसलिए मैंने कड़ी पत्ता, अब मैं कड़ी पत्ता ऐड करूँगी। देखिए ऐड करने के बाद इसे हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। देखिए हो गया है, अब इसे हम तड़का लगा लेंगे। बहुत ही सिंपल है, बहुत इजी है और बहुत टेस्टी recipe है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा। देखिए मैंने इसके साथ साथ में डोसा बनाया था, तो मैंने चटनी भी बनाया था, तो इसलिए मैंने सोचा कि वो चटनी की recipe मैं शूट कर लेती हूँ और शेयर करती हूँ, क्योंकि ये बहुत टेस्टी भी बनी थी, ये बहुत जल्दी भी बनती है, तो इसलिए अब हम अच्छे से सब मिक्स कर लेंगे।
और ये देखिए चटनी बन के तैयार हो गया है। जितना टेस्टी दिख रहा है उतना टेस्टी खाने में भी था। तो चलिए मैं चटनी को ट्राई करती हूँ और मैं डोसा के साथ खा के बताती हूँ कैसा बना है। देखिए मैंने एक छोटी सी बोल में चटनी ली है और ये बिना आलू का है, इसलिए वो गोल बनाया है और ये आलू के साथ है तो इसलिए वो चपटा है। देखिए मैंने तोड़ के मैं दिखा रही हूँ। मुझे ना आलू के संग ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैंने आलू के साथ ही बनाया था। ये मुझे बहुत पसंद है। तो देखिए, चलिए मैं इसे ट्राई करती हूँ। तो ये देखिए, मैं इसे ट्राई कर रही हूँ और ये बहुत टेस्टी बना है। तो आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.